SANJH TV में आप सभी का स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर।
जीवन शैली में हो रहे परिवर्तन और व्यायाम से दूर होने की प्रवृत्ति के कारण बच्चों में मोटापे की समस्या तेज़ी से बढ़ रही है। बढ़ता मोटापा बच्चों में न केवल मधुमेह और उच्च रक्तचाप जैसी बीमारियों को आमंत्रण दे रहा है, बल्कि उनके कैरियर और सोशल लाइफ में भी मुसीबत बन रहा है। विशेषज्ञों का कहना है कि समय रहते अगर बच्चों की सेहत या मोटापे पर ध्यान ना दिया जाए तो वह उनके मनोविज्ञान को भी प्रभावित करता है। बचपन में ही बच्चे का बहुत ज़्यादा मोटा हो जाना माता पिता के लिए चिंता का कारण बनता जा रहा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार आज हमारे देश में एक चौथाई बच्चे व किशोर मोटापे का शिकार हैं। अगर पंजाब की बात करें तो लगता है कि यहाँ के बच्चों को बुरी नज़र लग गई है। नए सर्वे के मुताबिक पंजाब में 40 प्रतिशत बच्चे मोटापे का शिकार हो चुके हैं, जो कि बेहद चिंता का विषय है। पंजाब में बच्चे जहां पहले आउटडोर गेम्स को तरजीह देते थे, वहीं अब यह बच्चे ज़्यादातर समय टीवी या मोबाइल से चिपके रहते हैं। इसके अलावा पंजाबी बच्चों का खान पान भी बेहद बिगड़ गया है। पंजाब के स्वास्थ्यवर्धक खाने की जगह अब फास्ट फूड ने ले ली है, जिसका असर बच्चों के शरीर के साथ साथ उनके मानसिक विकास पर भी पड़ रहा है। ज़्यादातर बच्चों में मोटापे की वजह ओवर ईटिंग ही पाई गई है, जबकि कुछ में यह समस्या जेनेटिक कारणों से है। 50 प्रतिशत बच्चे खाना खाते समय टीवी, मोबाइल या अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का प्रयोग करते पाए गए हैं। बच्चों का लाइफस्टाइल बहुत स्लो हो गया है और शारीरिक श्रम ना करने के कारण वे खाने में जो भी कैलोरी लेते हैं वह जमा होती जाती है। इस वजह से बच्चों में न केवल हार्मोन असंतुलन हो रहा है, बल्कि तनाव जैसी समस्या भी देखी जा रही है। ऐसे में माता पिता का रोल बढ़ गया है। उन्हें अपने बच्चों की आदतों को बदल कर उन्हें हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाने को प्रेरित करना होगा।
SANJH TV सबसे आगे सबसे पहले बने रहिए हमारे साथ पल पल की खबरों के लिए।